फसलों में नाइट्रोजन की पूर्ति के लिए कुछ विशेष परिस्थितियों में यूरिया का स्प्रे करने की आवश्यकता होती है। सामान्यतः जो हम यूरिया को देते हैं बुआई के समय देते हैं और खड़ी फसल में टॉप ड्रेसिंग या साइड ड्रेसिंग के माध्यम से हम देते हैं और यही इसका सही तरीका होता है। और टॉप ड्रेसिंग और साइड ड्रेसिंग देने के बाद हम सिंचाई कर देते हैं ताकि पानी के साथ ये जड़ में चले जाए, या सिंचाई के बाद या वर्षा के बाद जब बारिश हो जाती है, खेत में अच्छी नमी होती है तो हम छिड़क भी देते हैं जिससे ये फसलों को प्राप्त हो जाती है। लेकिन कुछ परिस्थितियां ऐसी होती हैं जब हमें यूरिया का छिड़काव, अ, स्प्रे के माध्यम से करना होता है। यूरिया का हम पानी में विलयन बना के छिड़कते हैं जिसे हम स्प्रे कहते हैं। देखिए, यूरिया का लिए खेत में नमी होनी जरूरी है और कभी-कभी ऐसी परिस्थिति हो जाती है खरीफ की ऋतु में भी या रबी की ऋतु में कि बारिश ना हो या सिंचाई का पानी ना मिले और खेत में नमी कम हो लेकिन पौधे को उस समय नाइट्रोजन की जरूरत हो, तो ऐसे समय में अगर हम खेत में यूरिया छिड़केंगे तो यूरिया पौधों को नहीं मिल पाएगी, उसकी नाइट्रोजन नहीं मिल पाएगी। तो ऐसी परिस्थिति में हम यूरिया का घोल छिड़काव बनाकर स्प्रे पौधों पर करते हैं। एक तो ये परिस्थिति रहती है। कभी-कभी खेत में जब बहुत ज़्यादा पानी भर जाता है, बारिश हो जाती है, पौधों में पीलापन आ जाता है, तो उसको जल्दी रिकवर करने के लिए भी हम यूरिया का स्प्रे करते हैं। तो ये कुछ परिस्थितियां रहती हैं और बीच में भी हम कभी-कभी उसकी ग्रोथ को स्टिमुलेट करने के लिए यूरिया का स्प्रे कर देते हैं और इसके हमें अच्छे परिणाम भी देखने को मिलते हैं। लेकिन, अ, अक्सर ऐसा हो जाता है कि हम जितना रिजल्ट चाहते हैं यूरिया के स्प्रे से उतना रिजल्ट नहीं मिल पाता है, या हम जितनी उम्मीद कर रहे हैं उतना नहीं मिलता, या जितना मिलना चाहिए उतना भी नहीं हो पाता है। तो इसके कई कारण होते हैं। आज मैं इसी बात पर चर्चा करूंगा कि यूरिया के छिड़काव का हम अधिक लाभ कैसे लें। देखिए, यूरिया का जो यूज़ है पौधे बहुत ही कम कर पाते हैं और इसकी जो यूज़ इफिशियंसी है बहुत कम होती है, उपयोग दक्षता बहुत कम रहती है। तो हमको ऐसे प्रयास करने चाहिए ताकि पौधा पूरी यूरिया ले, पूरी नाइट्रोजन ले, ताकि उसमें अच्छी ग्रोथ हो, उसका रंग भी हरा हो, कल्ले अच्छे निकले, पौधे की बढ़वार हो, बालियां अच्छी निकले, बालियों की लंबाई भी अच्छी हो, पौधा पूरी लंबाई ले। तो इसके लिए जरूरी है हम कुछ बातों का ध्यान रखें। आज मैं इन्हीं बातों पर चर्चा करूंगा। तो देखिए, जो हमें स्प्रे करना है यूरिया का, ये बात बहुत महत्वपूर्ण है। देखिए, जो नाइट्रोजन की आवश्यकता होती है पौधे को बहुत ही ज़्यादा होती है और एक हेक्टेयर खेत से पौधे लगभग जो पूरी फसल है लगभग 100 किलो और 120 किलो, 130 किलो ग्राम नाइट्रोजन तक लेती है। तो नाइट्रोजन की आवश्यकता पौधे को बहुत ज़्यादा होती है। तो इस आवश्यकता को पूरा करने के लिए हमें जो छिड़काव करते हैं उसमें यूरिया की मात्रा भी ज़्यादा रखी जाती है। तो जो छिड़काव का जो, अ, प्रतिशत है वो हम रखते हैं 2%। अब 2% से ज़्यादा हम अगर रखेंगे तो पत्तियां जलने का डर रहता है और इससे कम रखेंगे तो पौधे की आवश्यकता पूरी नहीं हो पाती है। तो अधिक लाभ ले लेंगे, जरूरी है कि आप 2 प्रतिशत तक ही इसको रखें, अगर इससे ज़्यादा ले जाएँगे तो हो सकता है कि फसल जल जाए। तो इससे बचने से अच्छा है कि आप दो प्रतिशत का घोल बनाएँ। दो प्रतिशत का मतलब ये हुआ कि आप दो ग्राम, ये बीस ग्राम जितना प्रतिशत होता है उसका दस गुना कर दीजिए तो वो ग्राम प्रति लीटर बन जाता है। तो आप इसका जो घोल बनाएँ वो एक लीटर में बीस ग्राम बनाएँ, तो इसका मतलब कि आपको दस लीटर बनाना है तो दो सौ ग्राम कर लीजिए। तो एक लीटर में आप बीस ग्राम से ज़्यादा यूरिया ना घोलें, तो ये आप ध्यान रखें। आप कैलकुलेट कर लीजिए कि अब मुझे एक किलो यूरिया में कितना पानी डालना पड़ेगा, आप इसको कैलकुलेट कर सकते हैं। तो ये बहुत महत्वपूर्ण बात है कि आप दो प्रतिशत से ज़्यादा यूरिया ले आने की कोशिश करेंगे तो पत्तियाँ जलने की संभावना है, और कम करते हैं तो पौधे की आवश्यकता पूरी नहीं हो पाती है, क्योंकि नाइट्रोजन की आवश्यकता सबसे ज़्यादा होती है। ये वो तत्व है जो पौधा सबसे ज़्यादा लेता है और सबसे ज़्यादा काम आता है। दूसरा बिंदु यह है कि पौधे पर हमें कितना छिड़काव करना चाहिए, मतलब पौधे के ऊपर की पत्तियाँ भिगोएँ या पूरा पौधा भिगोएँ। देखिए, हमें हमारा उद्देश्य क्या है, पौधे को नाइट्रोजन देना, और नाइट्रोजन की जरूरत भी ज़्यादा है, नाइट्रोजन को इसलिए हमें ज़्यादा देनी भी पड़ेगी, लेकिन दो प्रतिशत से ज़्यादा हम देते हैं तो पौधा जल जाता है। तो हम ऐसा छिड़काव करें कि पौधा पूरा भीग जाए। हम जब छिड़काव करें तो पौधे पे पूरा छिड़काव होना चाहिए, पौधा पूरा भीगे पानी से। ऐसा नहीं हो कि हम ऐसा नहीं हो कि केवल आठ दस बूंदे पड़े या थोड़ा सा हो, पौधा अच्छी तरह भीग जाएगा, पत्तियाँ अच्छी तरह से भीग जाएँगी तो पत्तियों पे वो यूरिया पानी के साथ रहेगा तो पत्तियों के अंदर चला जाएगा। अगर थोड़ा बहुत नीचे गिर भी जाता है तो उसमें नुकसान नहीं है, कोई बहुत बड़ा नुकसान नहीं है, लेकिन पौधे का पूरा भीगना बहुत जरूरी है। तो अगर पौधे की अवस्था छोटी है तो आप कम, हमको कम पानी लगेगा, अगर पौधे की अवस्था बड़ी है तो हमें ज्यादा पानी लगेगा। तो ये 500 लीटर, 600 लीटर, 700 लीटर, 1000 लीटर फसल के अनुसार हो सकता है। अब गेहूँ की फसल में शुरू में कर रहे हैं तो बहुत कम पानी लगेगा। मक्का की फसल अगर निहाई स्टेज पे है या बड़ी होगी तो बहुत ज्यादा पानी लगेगा, मक्के की पत्तियाँ चौड़ी होती हैं। लेकिन हमें ध्यान ये रखना है कि पौधे की पत्तियाँ पूरी तरह से भीग जाएँ ताकि वो यूरिया पानी के साथ पत्तियों में चली जाए। अगर पत्तियाँ पूरी तरह नहीं भीगेंगी या ऊपर की पत्तियाँ ही भीगी तो नाइट्रोजन कम जा पाएगी, यूरिया कम जा पाएगी। तो पूरी चली जाए इसलिए पौधे का पूरा भीगना जरूरी है। तीसरा बिंदु यह है कि छिड़काव का क्या समय होना चाहिए, मतलब हम सुबह करें, दोपहर करें, शाम को करें। तो देखिए, हमें समझना पड़ेगा, जैसे ये पत्ती है और इस पत्ती में जो छिड़काव हमने किया, ये मान लीजिए पानी से पूरा भीग गई पत्ती। अब इसके अंदर क्या होता है, पत्ती के अंदर स्टोमेटा होते हैं जिसे हम रंध्र कहते हैं। इस स्टोमेटा के माध्यम से गैसें अंदर जाती हैं, ऑक्सीजन अंदर जाती है, CO2 बाहर निकलती है, और ये गैसें को आदान प्रदान है प्रकाश संश्लेषण के लिए जरूरी होता है। तो इसको स्टोमेटा कहते हैं अंग्रेजी में। तो इन्हें स्टोमेटा, ये बहुत स्टोमेटा होते हैं, पत्ती की ऊपरी सतह पे भी होते हैं, निचली सतह पे भी होते हैं, और निचली सतह पे स्टोमेटा ज्यादा होते हैं।
लेकिन निचली सतह से स्प्रे किया नहीं जा सकता, वो स्प्रे ऊपर ही रहता है। तो हमारा ये कोशिश करनी चाहिए कि ये रंध्र खुले हों, ये स्टोमेटा खुले हों तब करें। अब ये जो स्टोमेटा खुले होते हैं वो सुबह के समय ज्यादा खुले होते हैं, तो इनके जो खुलने का जो समय है वो सुबह और शाम के समय है। तो अब सुबह ये खुले रहते हैं, गैस अंदर लेते हैं, उसी समय हम स्प्रे कर देंगे तो ये पानी के साथ ये भी अंदर चली जाएगी, यूरिया भी। दोपहर में क्या होता है, जब सूरज की रोशनी तेज हो जाती है या बहुत अधिक तापमान हो जाता है तो इसको स्टोमेटा बंद हो जाते हैं, रंध्र बंद हो जाते हैं, और ऐसे समय में हम स्प्रे करेंगे तो स्प्रे पूरा अंदर नहीं जा पाएगा। शाम के समय भी खुले रहते हैं जब रोशनी कम होती है, लेकिन उस समय क्या होता है कि जैसी रात होगी स्टोमेटा फिर बंद हो जाएंगे, पत्ती अंदर की तरफ मुड़ जाती है, तो फिर वो यूरिया नहीं जा पाएगा। इसका मतलब सुबह के समय अगर हम कर रहे हैं तो पूरा छिड़काव अंदर जाएगा क्योंकि ये स्टोमेटा खुले हुए हैं। दूसरा, क्यूटिकुलर पोर्स होते हैं, क्यूटिकल्स होती हैं, उसके अंदर पोर होते हैं, वो भी होते हैं, उस पोर के माध्यम से भी ये स्प्रे अंदर चला जाता है। तो हमारी कोशिश होनी चाहिए कि पूरा स्प्रे अंदर जाए, वो तभी जाएगा जब पूरे स्टोमेटा खुले होंगे। तो आपको ध्यान रखना है सुबह का समय हो तब ये आ, जो भी हम स्प्रे करेंगे वो इस पत्तियों पर रहेगा और वो अंदर चला जाएगा। तो जो छिड़काव का समय है वो सुबह का सबसे बढ़िया रहता है। फिर हम स्प्रे में क्या मिलाएं कि यूरिया जल्दी अंदर चले जाए। कुछ कहते हैं सर्फेक्टेंट मिलाएं, कुछ सर्फ मिलाएं, कुछ माइक्रोन्यूट्रिएंट मिला दें, कुछ फंजीसाइड मिला दें, कुछ इंसेक्टिसाइड मिला दें। देखिए हमारा उद्देश्य क्या है, हमारा उद्देश्य यह है कि ज़्यादा से ज़्यादा नाइट्रोजन अंदर जाए। अगर हम उसके साथ कुछ तत्व मिला देंगे, कोई दूसरा पोषक तत्व मिलाएंगे, तो क्या होगा, वो तत्व भी अंदर आ जाएगा और वो तत्व भी फिर यूरिया के साथ कॉम्पीट करेगा अंदर जाने में, तो वो तत्व भी जाएगा, यूरिया भी जाएगी, तो यूरिया की उतनी मात्रा नहीं जा पाएगी। तो कंपटीशन ना हो, पहली बात। अगर हमने कई सारी चीजें मिला दी, कई तत्व मिलाए, तो तत्व, जो नाइट हो रही आवश्यकता नाइट्रोजन की तत्व जा रहा है कोई दूसरा, तो वो काम पत्ती का पूरा हो नहीं पाएगा। दूसरा यह है, जब हम कई सारी चीजें मिला देते हैं, फंजीसाइड मिला दिया, इंसेक्टिसाइड मिला दिया, तो इसमें विलयन के अंदर बहुत सारे रिएक्शंस हो जाते हैं, सस्पेंशन बन जाता है, पीएच बदल जाती है, कलर बदल जाता है, कुछ घोल में कुछ घोल बैठने लगता है, कुछ अलग तरह की प्रक्रियाएं हो जाती हैं जिससे कि विलयन सही से स्प्रे नहीं हो पाता है, नोजल भी क्लॉग हो सकती है, बहुत सारे कंपाउंड बन सकते हैं जिसका हमें पता नहीं होता है। तो देखिए ये क्या है, सब केमिकल्स हैं और फिर रिएक्शंस करेंगे, क्या रिएक्शन होगा वो हमें पता नहीं चल पाता है, लेकिन ऐसा चीज हो जाएगी जो पत्ती के लिए लाभदायक नहीं होगा। तो आप जब यूरिया का स्प्रे कर रहे हैं और पौधे को जरूरत ही यूरिया की है, तो हम दूसरी चीज क्यों मिला रहे हैं, उस जरूरत भी नहीं है उसकी और हम अननेसेसरी उसको मिला रहे हैं, तो उसका विपरीत प्रभाव पड़ेगा। इसलिए स्प्रे में जब आप यूरिया स्प्रे कर रहे हैं तो कुछ भी ना मिलाएं, पूरा प्योर यूरिया का स्प्रे करें। और कोशिश ये भी करनी चाहिए कि अगर हम कोई दूसरा पोषक तत्व का स्प्रे कर रहे हैं, जिंक का, आयरन का, तो भी उसमें कुछ और दूसरी चीजें मिलाएं। जिंक का स्प्रे कर रहे हैं तो जिंक का स्प्रे कीजिए ताकि पौधे को जिंक मिले। अगर आप आयरन का स्प्रे कर रहे हैं तो फेरस सल्फेट का ही स्प्रे कीजिए ताकि पौधे की जरूरत आयरन की है और हम मिला दे रहे हैं जिंक, तो वो आयरन उतना मिल नहीं पाएगा। पौधे की जरूरत है नाइट्रोजन की, हम जिंक, आयरन और सब मैग्नीज, यूरिया के साथ मिला दे रहे हैं, पौधे को जरूरत है नहीं, हम जरूरत थी उसको मिला दे रहे हैं। तो एक तो क्या होगा, आपस में जाने में कंपटीशन होगा तो मात्रा कम जाएगी, पौधे को जरूरत, जो जरूरत वो पूरी नहीं होगी। तो आपको यूरिया का स्प्रे का पूरा लाभ लेना है तो आप ये तीन चार बिंदुओं का ध्यान रखें तो स्प्रे का पूरा लाभ मिलेगा, फसल में जल्दी रिजल्ट्स नजर आएंगे, पौधे जल्दी हरे नजर आएंगे, लंबाई बढ़ने लगेगी, कल्ले अच्छे निकलेंगे, फुटाव भी अच्छा होगा, बालें अच्छी निकलेंगी और फसल जल्दी रिकवर कर जाएगी जो उसके अंदर स्ट्रेस आया है। आशा है मेरी बात आपकी समझ में आई होगी कि हम यूरिया के छिड़काव से अधिक लाभ कैसे ले सकते हैं। इसी प्रकार की चर्चा के लिए आप कृषि किसान प्लेलिस्ट देखिए, उसमें मैं हिंदी में चर्चा करता हूं। वो किसान भाइयों के लिए मैंने विशेष रूप से बनाई है ताकि उनको अधिक से अधिक लाभ हो, सही प्रमाणिक वैज्ञानिक जानकारी मिल सके। तो आप इन वीडियो के साथ, वीडियो को और लोगों के साथ भी शेयर करें ताकि उनको भी सही जानकारी मिले। धन्यवाद।